नमस्कार। आज बहुत खुशी का दिन है कि आज 50 और बसेस, इलेक्ट्रिक बसेस दिल्ली के लोगों को सड़कों पे मुहैया होने जा रही हैं। इसके साथ हमारी अब 300 इलेक्ट्रिक बसेस हो गई हैं दिल्ली के अंदर। बहुत कम समय में हमने इतनी सारी इलेक्ट्रिक बसेस एक्वायर कर ली हैं। इसके लिए मैं सभी ऑफिसर्स का, जिन्होंने बड़ी मेहनत करके ये सारी प्रोसीजर्स पूरे किए, उनको भी बधाई देना चाहता हूँ और दिल्ली के लोगों को बधाई देना चाहता हूँ कि ये सुविधा उनके लिए उपलब्ध हो रही है। एक मैं आपको पूरा ओवरऑल दिल्ली में बसेस का जो अब स्टेटस है वो बता देता हूँ। दिल्ली में अब हमारे पास टोटल सात हज़ार तीन सौ, seven thousand three seventy nine buses हो गई हैं। ये आज तक की पूरे 75 साल की सबसे ज़्यादा बसेस हैं दिल्ली की सड़कों के ऊपर। इतनी बसेस कभी दिल्ली की सड़कों पे नहीं हुई थी। तो बीच में कई साल अकाल पड़ा था जब दिल्ली में नई बसें खरीदी नहीं गई थी, कई सालों तक नई बसें नहीं खरीदी गई थी। और हमें भी, मुझे याद है बीच में कहा गया कि इतने साल हो गए बसें नहीं खरीदी गई। जैसे कहावत है, जब भगवान देता है तो छप्पर फाड़ के देता है। तो दिल्ली सरकार भी जब काम करना शुरू करती है तो फिर छप्पर फाड़ के काम करना शुरू करती है। एक बार ख़रीदना शुरू किया तो फिर खूब सारी बसें अब एक साथ खरीदी जा रही है। तो सात हज़ार तीन सौ उनासी बसेस खरीदी जा टोटल हैं हमारे पास, जिसमें से चार हज़ार साठ बसेस डीटीसी में हैं और तीन हज़ार तीन सौ उन्नीस बसेस डिम्स के थ्रू ऑपरेट की जा रही हैं, क्लस्टर में हैं। तो ये हमारी टोटल बसेस हैं। टोटल इनमें से 300 बसेस इलेक्ट्रिक बसेस हमारी हो चुकी हैं। डीएमआरसी 100 बसेस ऑपरेट करता है इलेक्ट्रिक बसेस, लेकिन डीएमआरसी वो ठीक से चला नहीं पा रहा, तो डीएमआरसी की बसेस हमने टेक ओवर करने का प्रोसेस चालू कर दिया है। उसको अब हम ही चलाया करेंगे उनके फीडर रूट्स के ऊपर डीएमआरसी के। और उनकी 100 बसेस डीएमआरसी के फीडर रूट्स पे सफिशेंट नहीं है, तो उसको इस साल बढ़ा के 2023 में बढ़ा के 480 बसेस हम कर देंगे। तो डीएमआरसी के फीडर रूट्स पे 480 बसेस हो जाएंगी। तो ये अगर 100 एग्जिस्टिंग बसेस दिल्ली मेट्रो की जो हम टेक ओवर कर रहे हैं, 100 वो और 300 ये, तो 400 बसेस तो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग हो गई। बॉम्बे सबसे ज़्यादा बसें बॉम्बे में हैं पूरे देश में, जिसमें 406 बसें हैं, तो उनसे बस 6 बस पीछे रह गए। उसके बाद हम भी सबसे ज़्यादा बस वाले दिल्ली में हो जाएंगे, इलेक्ट्रिक बसेस वाले। तो आने वाले समय में इस साल 2023 के साल में हम डेढ़ हज़ार और नई इलेक्ट्रिक बसेस खरीदने जा रहे हैं।
तो अभी ऑलरेडी 300 बसेज हैं, ये 300 बसेज के साथ हमारा फ़ेज़ वन पूरा हो जाता है इलेक्ट्रिक बसेज का। अब फ़ेज़ टू होगा जिसमें 1500 और बसें खरीदी जाएंगी, वो 2023 में हम लोग कंप्लीट कर लेंगे। 2023 के एंड तक 1500 और बसेस खरीद के 1800 ये और 480 वो, तो 2280 इलेक्ट्रिक बसेस अपने पास 2023 दिसंबर तक हो जाएंगी। 2025 के अंत तक, इसके अलावा दो बाईस सौ अस्सी जो बसेज हैं, इसके अलावा हमारे पास 6380 बसेज और खरीद रहे हैं इलेक्ट्रिक बसेज अगले दो साल में। तो 2025 के अंत तक ओवरऑल पिक्चर होगी कि 10,480 बसेज टोटल होंगी दिल्ली में, जिसमें से 8,280 बसेज इलेक्ट्रिक बसेज होंगी। 80% बसें दिल्ली में इलेक्ट्रिक बसेज हो जाएंगी 2025 के अंत तक। तो अगर इतनी सारी इलेक्ट्रिक बसेज आएंगी तो हमें इसके साथ साथ उनकी भी चार्जिंग स्टेशंस की खूब ज़रूरत पड़ेगी, बस डिपोज की ज़रूरत पड़ेगी। तो बस डिपो के इलेक्ट्रिफिकेशन का काम बहुत तेज़ी से चल रहा है। छप्पन बस डिपोज को इलेक्ट्रीफाई किया जा रहा है। ये पूरा डेढ़ हज़ार करोड़ का बजट है। इसमें तीन डिपोज को ऑलरेडी इलेक्ट्रीफाई किया जा चुका है। सत्रह डिपोज को जून 2023 तक किया जा चल जाएगा और 36 डिपोज दिसंबर 2023 तक हो जाएंगे। तो ये आप देख सकते हैं कि दिल्ली में पोल्यूशन को कम करने की दिशा में ये कितना, एक तो बसें तो बहुत अच्छी हैं ही, इनमें बसेस में सारी मॉडर्न फैसिलिटीज़ हैं, जितना भी जो भी हम सोच सकते हैं सारे हैं, जीपीएस सिस्टम है, पैनिक बटन है, इन कैमरा है अंदर, सब कुछ है। इसके अलावा जो सबसे बड़ा फ़ायदा इन इलेक्ट्रिक बसेस का है कि जो पोल्यूशन की अपनी दिल्ली में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, जिसको सारे दिल्ली वालों ने मिलके इसको काफ़ी सॉल्व किया। आज एक बड़े अखबार के फ्रंट पेज पे खबर भी थी कि पिछले सात साल में सबसे ज़्यादा क्लीन ये वाला पिछला साल 2022 रहा है इन टर्म्स ऑफ पोल्यूशन। अभी भी और काफ़ी कुछ करने की ज़रूरत है, लेकिन ये पोल्यूशन में भी जो अचीव किया उस दिशा में इलेक्ट्रिक बसेस का ये जो एक्विजिशन है ये बहुत बड़ा काम करेगा। तो मैं फिर से दिल्ली के सब लोगों को बधाई देता हूँ। अगर मीडिया के एक दो क्वेश्चंस हैं तो।
नए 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 साल की शुभकामनाएं।
हाँ, नए साल की बहुत बहुत शुभकामनाएं आप सब लोगों को, सब दिल्ली वासियों को, सभी देशवासियों को। मैं उम्मीद करता हूँ आने वाला साल आपके व्यक्तिगत जीवन में और पूरे देश के लिए बहुत शुभ हो।
कंझावला में एक दुखद घटना सामने आई है, आप आपने ट्वीट भी किया, क्या कहना चाहेंगे?
बहुत बे बेहद शर्मनाक घटना है और समझ में नहीं आता कि हमारा समाज किस तरफ जा रहा है। जब कुछ लड़कों ने अपनी गाड़ी से एक लड़की को कई किलोमीटर तक घसीटा और उसकी बहुत दर्दनाक मौत हो गई। अभी उसका पोस्टमार्टम मैंने पता किया था, अभी पोस्टमार्टम शायद चल रहा है और जो भी उसकी रिपोर्ट आएगी मैं उम्मीद करता हूँ कि और अपील करता हूँ कि चाहे जितने भी रसूख वाले क्यों ना हों जो दोषी हैं, उनको सख्त से सख्त सज़ा मिलनी चाहिए। ऐसा ये तो रेयरेस्ट ऑफ रेयर क्राइम्स में आता है, ऐसे लोगों को तो फांसी की सज़ा मिलनी चाहिए।
सर पुलिस ने एक ट्वीट करने वाले पत्रकार को भी अरेस्ट कर लिया।
ये तो गलत है, पत्रकारों को ऐसे अरेस्ट करेंगे तो आवाज़ कौन उठाएगा फिर?
बीजेपी से जुड़ा भी है एक।
वही मैंने कहा जो भी कोई भी हो, मैं उसमें अभी नहीं जाऊंगा, लेकिन चाहे कितने भी रसूख वाले लोग हों, आ, ये तो किसी की भी बेटी के साथ हो सकता है, किसी की भी बहन बहू के साथ हो सकता है। तो इसमें चाहे कितना भी कनेक्शन वाले लोग हों, पॉलिटिकली कितने भी कनेक्टेड लोग हों, हम सबको मिलके प्रयास करना है कि उनको सख्त से सख्त सज़ा मिलनी चाहिए। Thank you.